नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप सभी का स्वागत है the next gen में। तो आज के वीडियो में मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ Realme C21Y का और एक कंप्लीट रिव्यू देने वाला हूँ इस वीडियो में, तो आप वीडियो को पूरा देखिए। तो ऐसा कुछ बॉक्स देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे, एंड यहाँ पे नीचे की तरफ आपको Realme की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और ऊपर में लिखा हुआ है number one quality smartphone brand. और यहाँ पीछे की तरफ कुछ मेजर हाईलाइट्स दिए हुए हैं जिसे मैं आप सभी को जूम करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले लिखा हुआ है five thousand M H massive battery, second में है thirteen M P A I triple camera, fourth में लिखा हुआ है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का डिस्प्ले एंड यहाँ पर ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और ट्रिपल कार्ड स्लॉट दिया गया है एंड फास्ट फिंगरप्रिंट अनलॉक है। तो यहाँ पर जल्दी से सील को ब्रेक कर लेते हैं, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब बॉक्स को ओपन करने का टाइम आ गया, तो बॉक्स को ओपन करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर कुछ welcome message लिखा हुआ है Realme की तरफ से, जिसे हम लोग पढ़ेंगे नहीं, हम लोग बहुत पढ़ चुके हैं स्कूल में। तो जल्दी से इसे ओपन कर लेंगे एंड यहाँ पर इसे खोल कर देखेंगे क्या क्या दिया हुआ है। तो इसे खोल लेते हैं जल्दी से। तो यहाँ पर आपको पहले सिम इजेक्टर टूल देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिलता है। तो हाँ, यहाँ पर आपको Realme का केस देखने को नहीं मिलता है, जो कि दे देता तो ज़्यादा अच्छा होता। तो इसे साइड रखते हैं और ये है हमारा मेन फ़ोन। तो निकाल लेते हैं फ़ोन को और ये थोड़ा हल्का फील होता है, तो इसे मैं रख देता हूँ साइड में और आगे वीडियो में बताता हूँ इसके बारे में। एंड बॉक्स को और खोल कर देखते हैं कि क्या-क्या है। तो यहाँ पर आपको एक चार्जर देखने को मिलेगा, जो कि कितने वाट्स का है मैं अभी आपको देखकर बताता हूँ। यहाँ पर मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ या फिर पास लेकर आता हूँ। तो यहाँ पर आपको 10 वाट का चार्जर देखने को मिलता है इस बॉक्स में और आपको एक यूएसबी केबल भी देखने को मिलता है, जो कि माइक्रो यूएसबी केबल है। तो टाइप सी होता तो ज़्यादा अच्छा होता, बट या यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एक माइक्रो यूएसबी केबल और कुछ नहीं है बॉक्स के अंदर। तो इन सबको साइड में रख देते हैं और फ़ोन को रैपर से निकालते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे खोल लेता हूँ। तो देखिए ब्लैक कलर में हम लोगों ने ऑर्डर किया था और फ़ोन ज़्यादा बड़ा नहीं है, आराम से आपके हाथ में आ जाएगा। 200 ग्राम का ये फ़ोन है, बट इसका वेट मैनेजमेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो हाथ में पता नहीं चलता है। अब बात करते हैं पोर्ट्स एंड बटन्स की। तो यहाँ पर आपको लेफ़्ट साइड पूरा क्लीन देखने को मिलता है और ऊपर की तरफ भी आपको कुछ नहीं देखने को मिलता है। राइट में आपको एक पावर बटन और वॉल्यूम कंट्रोल बटन देखने को मिलता है और नीचे की तरफ आपको एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट, दो माइक्रोफोन और एक थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक देखने को मिलता है। एंड ये out of the box Android 11 पे आता है और इसका जो यूआई है वो है Realme UI R edition, जो कि एक लाइट यूआई है, जिससे इसका परफॉर्मेंस और अच्छा लगने लगता है।
और ये एक आईपीएस डिस्प्ले है with 60 hertz refresh rate.
सबसे पहले बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की। तो यहाँ पर आपको यूनिसॉक का टी सिक्स वन ज़ीरो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। तो अगर आप नॉर्मल यूजेस करते हैं इस फोन में तो वो काफ़ी अच्छे से हो जाएगा। और अगर आप थोड़े हेवी यूज़र है, आप गेम्स वगैरह ज़्यादा खेलते हैं, तो मैं यहाँ पर आपको बी जी एम आई का सेटिंग्स एंड सी ओ डी का सेटिंग्स दिखा देता हूँ, जिससे आपको एक रफ आइडिया मिल जाएगा कि आप गेम कैसे सेटिंग्स में खेल सकते हैं। तो आपको लेके चलता हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पर।
यहाँ पर आप लो में हाई सेटिंग्स में खेल सकते हैं एंड मीडियम में भी आप हाई सेटिंग्स में खेल सकते हैं। तो ये सी ओ डी का मैं आप सभी को दिखा दिया, अब मैं आप सभी को बी जी एम आई का दिखा देता हूँ। बी जी एम आई में आप यहाँ स्मूथ अल्ट्रा तक में खेल सकते हैं एंड यहाँ बैलेंस में भी आप अल्ट्रा तक में खेल सकते हैं और एच डी में आप हाई तक खेल सकते हैं और हीटिंग इशू भी नहीं है फ़ोन में।
और यहाँ पर मैं आप सभी को अंतुतु स्कोर भी दिखा देता हूँ, जिससे आपको एक रफ आइडिया मिल जाएगा इस प्रोसेसर के बारे में। अब बात करते हैं कैमरा की, तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जो कि ये thirteen plus two plus two megapixels का कैमरा, जो कि एक डिसेंट फोटो क्लिक करता है। और अगर आपका लाइटिंग अच्छा हुआ तो काफ़ी अच्छा फोटो आप क्लिक कर पाएंगे। और फ्रंट कैमरा पाँच मेगापिक्सल्स का है, जिससे आप एक डिसेंट सेल्फीज ले पाएंगे। और अगेन अगर आपका लाइटिंग अच्छा है तो थोड़ा और अच्छा आप फोटो क्लिक कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं आप सभी को कुछ कैमरा सैम्पल्स दिखा देता हूँ low light condition and lighting condition में। और यहाँ आप दोनों ही कैमरा से 1080p and 30 FPS में वीडियो निकाल पाएंगे, तो ये बहुत अच्छी बात है इस कैमरा के बारे में। एंड यहाँ पर आपको फ्रंट कैमरा में पोर्ट्रेट मोड देखने को नहीं मिलता है, यानी कि एआई मोड देखने को नहीं मिलता है, जो कि थोड़ा बहुत डिसअपॉइंटिंग है इस प्राइस रेंज में। बाकी कैमरा ठीक ठाक लगा। एंड अगर आप फोटोज़ क्लिक करेंगे तो आपके फोटोज़ थोड़े बहुत वाइट हो जाते हैं, तो ये चीज़ आप ध्यान में ज़रूर से रखिए। अब बात करते हैं बैटरी की, तो यहाँ पर आपको 5000 मिली एम्पियर की बैटरी देखने को मिलती है, जो कि आपको एक से डेढ़ दिन का बैकअप दे देगी अगर आप हेवी यूज़ भी करते हैं तो। और बॉक्स में आपको 10 वाट का चार्जर देखने को मिलता है, जिससे आप इस फ़ोन को लगभग दो घंटे में चार्ज कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर आपको fingerprint unlock and face ID दोनों ही दिया गया है, जो कि बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट अनलॉक दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप सभी देख ही सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। तो यहाँ पर मैं आपको टच करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ओपन हो चुका है। अब मैं आप सभी को फेस अनलॉक दिखा देता हूँ। तो देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है, जो कि थोड़ा बहुत स्लो लगा मेरे को। यहाँ पर मैं आप वापस से दिखा देता हूँ आप सभी को। तो थोड़ा बहुत आपको स्लो लगेगा फेस अनलॉक, बट फिंगरप्रिंट बहुत ज़्यादा फास्ट है। तो ये फ़ोन आपको दो कलर में मिल जाएगा, एक ब्लैक और एक ब्लू है। तो ब्लू का नाम कुछ कूल ब्लू या फिर मिस्ट ब्लू करके है, आपको मैं यहाँ पर दिखा दूंगा। और यहाँ पर आपको दो वेरिएंट मिलता है, three G B thirty two G B and four G B sixty four G B, जिसका कुछ प्राइसिंग नौ हज़ार से स्टार्ट होता है। एंड इस फ़ोन को मैंने परचेस किया था सात हज़ार रुपये में जब ये ऑफर में था। तो बस यही रिव्यू खत्म होता है इस फोन का। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।